जनरल सिन्हा, अजय आलोक, ऋषि मिश्रा, शुक्ला जी, जो सवाल अभी डॉक्टर अजीज खान ने पूछा, घर वालों से बात तो करिए ना, अगर घर के बाहर दुश्मन बैठा है, खड़ा है दुश्मन, तो घर वालों से बात तो करनी चाहिए। आप संसद में बात ही नहीं करते हैं, स्ट्रेटेजी बनाइए, बात करिए कि कैसे पीटेंगे इसको, बात तो की जा सकती है घर वालों से, ये विपक्ष कह रहा है। शुक्ला जी।
नहीं, घर वालों से कौन, घर वालों से कौन बात नहीं कर रहा है? संसद में, लोकसभा में खड़े होकर आदरणीय रक्षा मंत्री जी ने स्थितियों से पूरे देश को अवगत कराया, rajyasabha में अवगत कराया। आज भी अगर अजीज खान साहब ने rajyasabha की कार्रवाई देखी हो तो उस कार्रवाई में बाकायदा सभापति महोदय आदरणीय जगदीश जगदीश धनखड़ जी कह रहे हैं कि भाई आपने जो रामगोपाल, प्रोफेसर रामगोपाल यादव जी ने जो नोटिस दी है वो नियमानुकूल नहीं है। कैसे नियमानुकूल नहीं है, यह भी चेयर एक्सप्लेन कर रहा है। आप नियमानुकूल आइए, हम चर्चा करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपको चर्चा करना ही नहीं है, आपको तो दुष्प्रचार करना है। दुष्प्रचार आप ये करेंगे कि भारत की सेना मार खा रही है, दुष्प्रचार ये करेंगे कि भारत की सीमा में चीन घुस आया है, दुष्प्रचार आप ये करेंगे कि भारतीय सेना का मनोबल गिरा हुआ है। दुष्प्रचार आपका जारी है, क्योंकि सात हजार किलोमीटर की सड़कों का निर्माण चीन की सीमा पर पहली बार उन्नीस सौ बासठ से 2014 तक, जो 2013 में खड़े होकर स्वयं रक्षा मंत्री तत्कालीन ए के एंटनी कहते थे कि हमारा बेस्ट जो स्ट्रेटजी है वो है कि हम सड़कों का निर्माण ही नहीं करना चाहते। 2013 में डॉक्टर मनमोहन सिंह संसद में खड़े हुए कह रहे थे कि वहां जो सी, सीमा पर 600 बार उन्होंने झड़प की थी, वो हमारे सीमा में घुसे थे चीनी 2008 से 2014 के बीच में। लेकिन इस पर इश्यू नहीं, उन्होंने लोकल इश्यू है और टाइम्स ऑफ इंडिया के पत्रकारों ने खबर छाप दी तो उन पर एफआईआर ले लिया था। आज पत्रकार जाए वहां पर देखें कहां पर भाई चीन की सीमा घुस आई, चीन की सेना घुस आई है, कहीं नहीं घुसी है, उसकी हिम्मत नहीं है, एक इंच भूमि भारत की वो नहीं ले सकता है। ये भारत का पुरुषार्थ है। और जैसा कि के के सिन्हा सर ने कहा कि भाई रिजीम चेंज होने के बाद ये परिवर्तन आया है, नहीं तो आप मुझे बताइए अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर अंदर घुस आए, कभी उसको हटाने की कोशिश की गई, चार हजार वर्ग किलोमीटर कश्मीर में खा गए। arunachal pradesh को जो है दलाई लामा को वहां जाने नहीं देते थे। ये आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का ही कार्यकाल है कि arunachal pradesh दलाई लामा जाते हैं, चीन विरोध करता रह जाता है। तब तो डॉक्टर मनमोहन सिंह जा रहे थे arunachal pradesh, उस पर चीन विरोध कर रहा था और उस विरोध को चुपचाप आप सुन रहे थे।
ठीक है,
ढाई सौ किलोमीटर चुमुर सेक्टर में चीन घुस आया। एक बार ऋषि मिश्रा और आचार्य प्रमोद कृष्णन वो घटना बता दे कि संसद में ढाई सौ किलोमीटर चीन के घुसे आने पर इन्होंने चर्चा की, जोरावर किला ऑपरेशन पॉइंट बना दिया उन्होंने, जो उन्नीस सौ बासठ से 2012 तक भी वो कभी जोरावर किले पे नहीं घुस पाए थे। तो आप तो लगातार चीन के चंदाखोरी करके चीन के सामने दुम हिलाने के अलावा कांग्रेसी शासनकाल में हुआ क्या है? आज चीन की आंखों में हम आंखें मिला रहे हैं, हमारे तवांग में उनको पीट रहे हैं लोग।
आ रहा हूं डॉक्टर अजीज खान, आ रहा हूं।
आज गलवान में हमारे बलवान जो हैं वो अगर वीर गति को प्राप्त होते हैं तो दो गुने चीनियों को मार गिराते हैं।
ऋषि का रुक जाइए ठीक है।
ये स्थिति है ना। आप मुझे बताइए पहले कब हुआ था ऐसा?
आचार्य प्रमोद कृष्णम congress पार्टी के लीडर हैं, congress पार्टी के नेता हैं, सीनियर लीडर हैं। आचार्य जी स्वागत है आपका, देरी से आप जुड़े लेकिन सवाल आपसे अब ले रहा हूं। आचार्य जी कहां से कहां तवांग की लड़ाई, कहां कुत्ता चूहे पर आई, कौन से स्तर पर कहां आ गए हैं? मैं वही डिबेट कर रहा हूं, दरवाजे पर दुश्मन है, सरहद पर दुश्मन है, हम संसद में लड़ रहे हैं, आपस में भिड़ेंगे तो दुश्मन से कैसे लड़ेंगे? आचार्य जी।
हाँ देखिए अमन जी, बिल्कुल आप ठीक बात कह रहे हैं कि जब देश का मुद्दा आता है, देश की बात आती है तो सभी पॉलिटिकल पार्टीज को एक साथ हो जाना चाहिए, बल्कि देश के सभी लोगों को एक साथ खड़ा हो जाना चाहिए। और मुझे लगता है देश देश के मुद्दे पे देश एक साथ खड़ा है। जहां तक आपका सवाल है तो मैं ये कहना चाहूंगा, अभी मैं Prem Shukla जी को सुन रहा था, वो कह रहे थे कि साहब कितने हजार किलोमीटर जमीन जो है congress की सरकार में चीन ने कब्जा कर लिया। भाई अब दस साल से आप थे, आप वापस ले लेते, तो आपने वापस क्यों नहीं ली? आप अभी चीन पे हमला करने की बात करिए, हम हम आपका समर्थन करेंगे। हमने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया? दूसरी बात यह है कि आप कह रहे थे साहब congress की जो सरकारें थी वो बड़ी कमजोर थी, उन पर तमाम आतंकवादी घटनाओं को लेकर के, विदेशी साजिशों को लेकर के वो कमजोर नहीं। भाई साहब ऐसा नहीं है। पंडित Prem Shukla जी, आदरणीय Prem Shukla जी, उरी का हमला, उरी, उरी का हमला, उरी का हमला आपके राज में हुआ।
नहीं, कृपा करके बताइए ना, क्या आचार्य जी निकम्मापन था क्या congress का? आज हमारी सेना में बल आ गया है कि अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर ले लें तो नेहरू जी कायर थे, कहिए ना, मान लीजिए कि नेहरू जी कायर थे, राजीव गांधी कायर थे, इंदिरा जी के जमाने में कायरता थी, डॉक्टर मनमोहन सिंह कायर थे, स्वीकार लीजिए।
मैं आपकी बात मैं सुनिए, मेरे आप, आप सवाल, आप सवाल, आप मेरे नहीं, आप आपके सवाल का जवाब मैं दे रहा हूं, आप मेरे सवाल का जवाब दीजिएगा, ऐसे बात करेंगे तो ज्यादा ठीक नहीं होगा।
ठीक है, वो, वो उन, उनको उम्मीद भी मोदी जी से ही है, बोलने दीजिए उनको, उनको उम्मीद भी है मोदी जी से, अच्छी बात है,
मैं दे रहा हूं
हाँ नहीं नहीं, मैं मैं कहना चाहता हूं, नहीं, मैं Prem Shukla जी से ये कहना चाहता हूं, नहीं नहीं, मैं प्रेम, मैं Prem Shukla जी से पूछना चाहता हूं, दो बातें पूछना चाहता हूं कि कंधार का जो कांड हुआ वो bjp के राज में हुआ, पार्लियामेंट पर अटैक bjp के राज में हुआ, उरी का हमला bjp के राज में हुआ और गलवान bjp के राज में हुआ।
आपको, आपकी तो तारीफ कर रहे हैं, उनको उम्मीद है भाई, उनको उम्मीद भी है ना मोदी जी से। बोलिए आप आचार्य जी, कंप्लीट करिए आचार्य जी।
तो क्या हम ये कहें कि भारत की सरकार कमजोर है, भारत की सरकार गलत है, भारत की सरकार कायर है? मुझे लगता है कि ये, ये, ये डिस्कोर्स ठीक नहीं रहेगा देश के लिए। देश में कोई भी प्रधानमंत्री हो, सरकार किसी की हो, देश के मुद्दे पे कोई
नहीं, इसका उत्तर देना चाहूंगा मैं अमन जी।
जी
समझौता करता हो या कोई कायरता, हाँ कोई प्रधानमंत्री को कायर कहे, कोई भूतपूर्व प्रधानमंत्री को कायर कहे, मैं दोनों के ही समर्थन में नहीं हूं। लेकिन एक बात मैं बड़ी विनम्रता से कहना चाहता हूं, 2013 का वाकया है, दंगों में जो लोग मारे गए उनके बारे में एक सवाल आज के वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से किया गया था उस समय जब वो प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, तो उन्होंने कहा था कि भाई अगर कोई पिल्ला भी, कुत्ते का पिल्ला भी मेरी कार के नीचे आके मर जाएगा, मुझे उसकी भी तकलीफ होगी। तो उसका मतलब ये नहीं था कि वो मरने वालों को कुत्ता और पिल्ला कह रहे हैं, तो उसकी, उनकी भावना को गलत नहीं लिया, लिया जा सकता। ऐसे ही kharge जी ने जो बात कही है, kharge जी ने जो कहा है, उनका कहने का मतलब ये है कि देश की आज़ादी की लड़ाई में congress के नेताओं की शहादत हुई, देश की आजादी के बाद congress के नेताओं की शहादत हुई, bjp के नेताओं की शहादत कहां हुई ये बताओ मुझे, वो ये कहना चाहते हैं और उन्होंने ये कहा है। तो इसमें आपको अगर बुरा लग रहा है तो भाई क्या सत्य तो यही है।
अच्छा एक मिनट आचार्य जी, आजादी की लड़ाई में congress के किस नेता की शहादत?
जी अमन जी,
आजादी की लड़ाई में ये कौन सा नेता जेल गया आजादी की लड़ाई में?
मैं बताऊंगा अमन जी, पंडित मोतीलाल नेहरू से लेकर के जवाहरलाल नेहरू, कमला नेहरू, ये सब congress के नेता थे।
नहीं नहीं, किसकी शहादत हुई आजादी की लड़ाई में?
लाला लाजपत राय, सुभाष चंद्र बोस, ये, ये सब congress, ये सब congress के नेता थे।
किसकी? आजाद हिंद फौज की भी भूमिका थी आजादी की लड़ाई में congress के नेताओं की शहादत।
नहीं, आजाद हिंद फौज, आजाद हिंद फौज जब बनी तो वो सुभाष चंद्र बोस जी भी congress के नेता थे और congress के झंडे के नीचे महात्मा गांधी के नेतृत्व में आजादी की लड़ाई लड़ी गई।
ना, तब नहीं थे
जितने भी, हाँ नहीं, सवाल इस बात का, congress के तमाम नेताओं को जेल भी हुई, शहादत भी हुई और उन्हें फांसी भी लगी।
तो फॉरवर्ड ब्लॉक के नेता थे महाराज।
नहीं नहीं, कि कौन से नेता थे मैं सुन नहीं पाया Prem Shukla जी को।
अब मैं नहीं नहीं मैं ये
हाँ बोलिए शुक्ला जी, Prem Shukla.
नहीं, क्या कौन, क्या कौन
कह पूछ रहा हूं आपसे, कृपा करके बताएं, पहला पहला प्रश्न
हाँ फिर मैं अजय आलोक आ रहा हूं।
बताइए।
शहादत किसकी हुई, इसका उत्तर नहीं है इनके पास। congress के किस नेता ने स्वतंत्रता संग्राम के दौरान बलिदान किया, किसको काला पानी हुई, किसको फांसी की सजा हुई, इसमें कोई नाम नहीं है आपके पास में।
नहीं वो बता देंगे, मैंने भी इसलिए पूछा है।
हाँ, बालाजी रायपुरकर नहीं
एक मिनट शुक्ला जी, एक मिनट शुक्ला जी, एक मिनट।
अरे
आचार्य जी अगर आप बता
नहीं इसलिए
साहब,
दें, आचार्य जी अगर
जी, अब मैं इन्होंने पूछा उसका भी
अरे साहब,
आप बता दें जो Prem Shukla का सवाल है, एक मिनट आचार्य
उत्तर देता हूं।
सच बात तो,
जी, एक मिनट शुक्ला जी, आजादी की लड़ाई में, स्वतंत्रता आंदोलन आजादी की लड़ाई में congress के किस नेता को काला पानी की सजा, जेल और या जो है शहादत हुई है, किसकी शहादत हुई है?
सच बात शुक्ला जी, शुक्ला जी आप तो जितने जित अरे साहब, शुक्ला जी तो प-, बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं, संपादक रहे हैं, इन्हें तो ये, ये पता होना चाहिए कि आरएसएस के जो संस्थापक हैं डॉक्टर हेडगेवार, वो भी congress में ही थे शुरू में।
कांग्रेसी, हाँ एग्जैक्टली।
ऐसा नहीं है। congress उस समय देश, देश की आजादी की लड़ाई लड़ने वाला प्रत्येक, प्रत्येक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कांग्रेसी था और गांधी के झंडे के नीचे, चाहे वो असहयोग आंदोलन हो, चाहे नमक आंदोलन हो, चाहे भारत छोड़ो आंदोलन हो, और वो जो लड़ाई लड़ी गई वो मा-, congress के नेतृत्व में लड़ी गई।
तो वो congress खत्म हो गई
इसको, इस सत्य को झुटलाया नहीं जा सकता है, इस सत्य को झुटलाया नहीं जा सकता। अगर इस सत्य को भी आप झुटलाना चाहते हो तो झुटला सकते हो, लेकिन झुटलाया नहीं जा सकता, ना जाएगा।
वो congress तो खत्म हो
मगर अब सवाल इस बात का है कि आप कहते हैं कि वो congress खत्म हो गई, ये congress इटालियन है, ये congress जो है वो नकली है। तो भाई भारतीय जनता पार्टी भी जब की जब स्थापना हुई थी भारतीय जनता पार्टी, जब पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी और तमाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी और उनकी शहादत के बाद में जब bjp बनी है जनसंघ के बाद में, तो अटल, अटल बिहारी वाजपेयी और आडवाणी जी की जो भाजपा थी वो आज नहीं है। आज तो सच बात तो ये है अमन जी, क्या आधी congress जो है वो bjp में चली गई है, तो आपकी तो bjp congress युक्त हो चुकी है।
नहीं अच्छा छोड़िए ना इतिहास, मेरे को मेरे को बताइए आचार्य जी, सवाल जो उठ, उठ रहा है बार बार, मैं फिर Prem Shukla और अजय आलोक आऊंगा आपके पास, फिर जनरल सिन्हा आपके पास भी आऊंगा।
आचार्य जी, सवाल ये उठ रहा है कि सवाल ये बार बार उठता है कि परिवार जो है खुश होता है, शाबाशी देता है जब चीन को कवर फायर दी जाती है।
जी।
अभी जब चीन, जब सरहद पर दुश्मन है, हम संसद में लड़ रहे हैं आपस में। मैंने फिर वो सवाल जो ऋषि से भी पूछा वही मैं आपसे पूछ रहा हूं, दरवाजे पर दुश्मन है और हम अपने घर में ही दुश्मनी उसी वक्त निकाल रहे हैं। अभी कुत्ता और चूहे पर हम लोग पहुंच रहे हैं।
नहीं, मुझे आप बताइए कि नहीं नहीं, कुत्ता और चूहा, बिल्ली और पिल्ला, ये सब ठीक है, ये जब ये हो रहा है, ये ये इसको उचित नहीं ठहराया जा सकता है।
तो ये सब ठीक नहीं है ना, ठीक क्यों है?
नहीं नहीं, ये उचित नहीं ठहराया जा सकता, मैं ये कहना चाहता हूँ।
हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है,
लेकिन अभी तो विषय ये है कि kharge जी का गुनाह क्या था। kharge जी का गुनाह ये है कि क्या वो चीन पर चर्चा चाहते हैं? kharge जी का गुनाह ये है कि वो चीन के बारे में चिंतित हैं, या अगर kharge जी चीन के बारे में चिंतित हैं तो उन्हें होना चाहिए। तो आप bjp चर्चा क्यों नहीं कराती है? चर्चा कराने में क्या दिक्कत है? जो बातें आप बाहर कह रहे हैं वो आप बातें अंदर हो जाएंगी। आखिर पार्लियामेंट में चर्चा नहीं होगी देश की सुरक्षा से जुड़े हुए मुद्दे पर, तो किस पे चर्चा होगी? तो चर्चा कराने की बात कर रहे हैं, जो बातें आप बाहर कह रहे हैं, congress को जो गालियां दे रहे हैं वो अंदर दे लो, आप चर्चा ही नहीं कराते।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
विषय ये है।
बताइए शुक्ला जी, फिर मैं अजय आलोक आ रहा हूं। बताइए शुक्ला जी, वो सवाल मैंने पहले भी पूछा, चर्चा से डरते हैं आप लोग, भागते हैं चर्चा से?
देखिए जी, चर्चा चर, चर्चा चर्चा कराने के लिए हम तैयार हैं, नियमानुकूल आप आइए, चर्चा कराएंगे। यहाँ तो संकट ये है कि इनके मनीष तिवारी सांसद हैं, वो पूछ कहते हैं कि फौजों का डिप्लॉयमेंट कैसा हुआ ये बताइए। आप बताइए, फोर्सेज का डिप्लॉयमेंट संसद में, किसी देश की संसद में, अमेरिका अपने फौजों की डिप्लॉयमेंट संसद में चर्चा करता है, ब्रिटेन चर्चा करता है, कोई भी पार्लियामेंट में फौजों का डिप्लॉयमेंट, ये भाई साहब फौजों का अपना डोमेन है। तो आप तो फौजों का डिप्लॉयमेंट जानना चाह रहे हैं, किस लिए जानना चाह रहे हैं? क्योंकि डोकलाम के समय जब हम आंखें से आंखें मिलाकर हमारी सेना खड़ी होती है तो चीन के चंदे पर पलने वाले आपके युवराज चोरी चोरी चुपके चुपके वहां चले जाते हैं। तो आप डिप्लॉयमेंट जानना चाहते हैं ताकि अपने आका चीन को बता सकें।
नहीं, आपको लग रहा है वो, आपको लग रहा है वो चीन को बता देंगे?
तो आपके इन इरादों को लोग भली भांति जानते हैं। चीन, चीन के बारे में चर्चा, अरे वो तो गए ही थे ना भाई, डोकलाम क्यों गए थे आज तक बता दीजिए। डोकलाम में जब हमारी सेन फौज है, उनकी फौजों के सामने आंखों से तो चोरी चोरी चुपके चुपके सब परिवार क्यों गए थे? एमओयू क्या है आज तक हम पूछ रहे हैं, बता दीजिए। आचार्य प्रमोद कृष्णन ही बता दें कि उस एमओयू को देखा है क्या आचार्य प्रमोद कृष्णन ने, जो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के साथ में congress पार्टी का जो एमओयू साइंड है, वो, वो क्या है?
नहीं, लेकिन मैं जनरल सेना और अजय आलोक का एक एक कमेंट लूंगा, फिर मैं आचार्य जी आपके पास आऊंगा।
जरा आचार्य जी तो पढ़े होंगे ना, श्रीमती प्रियंका वड्रा के सलाहकार हैं।
मैं ए-, एक एक कमेंट।